Hello, welcome to dear student our channel iPaper classes. iPaper classes की तरफ से आपसे आपको SSC GD के ऑल शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराए जा रहे हैं। 76 प्रैक्टिस सेट हैं ये, 76 ऑल शिफ्ट के पेपर्स हैं ये, जो आपको आई पेपर क्लास के थ्रू सॉल्व कराए जा रहे हैं। तो मैं आपको रीजनिंग करा रही हूँ। रीजनिंग के क्वेश्चंस देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के सामने। जीएस भी आपको कराई जाएगी, मैथ्स भी आपको कराई जाएगी सर के थ्रू, ठीक है। और मैं आपको रीजनिंग करा रही हूँ, मैं आपको रीजनिंग करा रही हूँ। रीजनिंग, रीजनिंग का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे। हम आपको बेस्ट वे में कराने की कोशिश करेंगे। आप हमारी क्लासेस देखिएगा और फिर अपना फीडबैक दीजिएगा। तो चलिए, अल्फाबेटिकल दिया हुआ है फर्स्ट ही क्वेश्चन। इसके लिए आपको इनकी प्लेस वैल्यू लर्न होनी चाहिए और आप बेटर होगा कुछ भी इस टाइप का क्वेश्चन दिया हो तो आप पहले उनकी प्लेस वैल्यू लिखेंगे, प्लेस वैल्यू लिखेंगे। तो डाउन, डाउन की प्लेस वैल्यू, डाउन को क्या लिखा हुआ है, वी के सी एल लिखा हुआ है। तो डी, डी की प्लेस वैल्यू क्या होती है, फोर होती है। ओ की क्या होती है, फिफ्टीन, और डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री, एन कितने पे होता है, फोर्टीन पे। वी के कितने पे होता है, ट्वेंटी टू पे होता है। के कितने पे होता है, इलेवन पे होता है। सी कितने पे होता है, थ्री पे, और एल ट्वेल्व पे, ठीक है। तो अब इसमें जरा देखिए ना, तो इसमें कुछ ऐड किया, अगर ऐड भी किया है तो फोर से डायरेक्ट ट्वेंटी टू, इतना तो ऐड नहीं है, माइनस भी नहीं हो रखा है, क्योंकि यहाँ पे अगर माइनस करने लगे तो चार ये और चार ये आठ माइनस हो रखा है। लेकिन नेक्स्ट पे क्या है, यहाँ पे फिफ्टीन है, यहाँ पे इलेवन है, यहाँ पे कितना चार माइनस हो रखा। चलो हम चार चार का गैप भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी सिक्स तो वर्ड्स ही होते हैं, थ्री ए और थ्री ए। यहाँ पे कितना हो रखा है, थ्री सिक्स माइनस हो रखा है, यहाँ पे फोर्टीन है और यहाँ पे ट्वेल्व है, तो यहाँ पे टू माइनस हो रखा है। एक पैटर्न ये भी है, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ से यहाँ पे देखेंगे ये कितने होता है, वन पे होता है, और ये कितने पे होता है, ट्वेंटी फाइव पे होता है। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे हमने एट माइनस किया तो यहाँ पे भी तो एट माइनस होना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई पैटर्न नहीं बन रहा बन रहा है। जरा आप देखेंगे, हम इसको करने की कोशिश करेंगे। डी, डी का अपोजिट क्या होता है जरा बताएंगे आप? डी का अपोजिट होता है डब्ल्यू, ठीक है। ओ का अपोजिट होता है एल, डब्ल्यू का अपोजिट होता है ऊपर बताया डी, एन का अपोजिट होता है एम।
ये इनकी अपोजिट वैल्यूज हैं। ये कितने पे होता है? ट्वेंटी थ्री पे होता है। अगर मैं इसमें से माइनस वन कर दूं तो कितना होगा? ट्वेंटी टू, और ट्वेंटी टू की प्लेस वैल्यू वी की प्लेस वैल्यू होती है, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। एल कितने पे होता है? बारह पे होता है। इसमें से मैंने माइनस वन कर दिया तो क्या आ, क्या होगा? इलेवन होगा। और इलेवन की इलेवन सॉरी किसकी प्लेस वैल्यू होती है? के की place value. Same as D four पे होता है, माइनस वन कर दिया थ्री थ्री किसकी प्लेस वैल्यू है? सी की। थर्टीन पे होता है माइनस वन बारह, और बारह किसकी प्लेस वैल्यू है? एल की। तो सेम एज हम होम का करेंगे, यही पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है और यही हम यहाँ पे फॉलो करेंगे होम। ठीक है, एच कितने पे होता है? एट पे होता है, ओ फिफ्टीन पे होता है, एम थर्टीन पे होता है, ई फाइव पे होता है। अब जरा इनकी अपोजिट वैल्यू, अपोजिट एच का अपोजिट क्या होता है? एस। ओ का अपोजिट क्या होता है? एल। एम का अपोजिट क्या होता है? एन। ई का अपोजिट क्या होता है? ई का अपोजिट क्या होता है जरा बताएंगे? वी। ठीक है, अब मैंने यहां से क्या बताया था? अपोजिट माइनस वन का पैटर्न चल रहा है, अपोजिट माइनस वन का पैटर्न चल रहा है यहाँ पे। कितने पे होता है? नाइनटीन पे होता है, ट्वेल्व पे होता है, फोर्टीन पे होता है और ट्वेंटी टू पे होता है। Minus one minus one minus one minus one, nineteen minus one eighteen, twelve minus one eleven, fourteen minus one thirteen, twenty two minus one twenty one. अब जरा एटीन, एटीन पे क्या होता है? आर। आर कहीं है ऑप्शन में? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर फोर। अब एक डिजिट को करके, क्योंकि ऑप्शन बिल्कुल डिफरेंट है तो आप टिक भी कर सकते हैं। तो इलेवन, इलेवन पे क्या होता है? के। इतना करके आप टिक करके फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा सकते हैं। और थर्टीन पे क्या होता है? एम। और ट्वेंटी वन पे क्या होता है? यू। तो ये आपका आंसर है। और ये सिर्फ आपको समझाने के लिए इतना टाइम लग रहा है, बाय the way इसमें टाइम नहीं लगने वाला है। आपको ओपन करके ये बताया कि इसका अपोजिट भी लिखा है, माइनस वन भी, और इनके थ्रू आपको बताया भी है, तो इसलिए इतना टाइम लग रहा है, अदरवाइज इस क्वेश्चन में टाइम नहीं लगने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ब्रेव, ब्रेव को कोड में लिखा हुआ है फोर्टी एट। ठीक है, तो इनकी प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं। बी, बी की प्लेस वैल्यू क्या आती है? वन। आर की क्या होती है? एटीन, सॉरी बी की टू होती है, sorry, B two, R eighteen, A one, वी कितने पे होता है? ट्वेंटी टू पे होता है। ई कितने पे होता है? फाइव पे। अब जरा आप इनको ऐड करके देख लेंगे, आठ दो दस पाँच पंद्रह और दो सत्रह, सॉरी आठ, आठ और एक नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह और दो अठारह, एट कैरी। अब जरा देखेंगे दो तीन, तीन और एक चार, यस फोर्टी एट आ गया। It means क्या हो रहा है, इनकी प्लेस वैल्यू का एडिशन हो रहा है। क्या हो रहा है? एडिशन। ठीक है, ये वाला पैटर्न यहाँ पे चलने वाला है। तो जरा लिखेंगे विक्टर, ठीक है, वी, वी कितने पे, वी की प्लेस वैल्यू क्या होती है? ट्वेंटी टू। आई की प्लेस वैल्यू क्या होती है? नाइन होती है। सी की प्लेस वैल्यू थ्री, टी की प्लेस वैल्यू ट्वेंटी, ओ की प्लेस वैल्यू फिफ्टीन, आर की प्लेस वैल्यू एटीन। अब जरा आप इनको ऐड करेंगे, नौ दो ग्यारह, ग्यारह ग्यारह तीन चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस और आठ, उन्नीस और आठ सत्ताईस, टू कैरी, एक दो और दो चार कैरी, दो कैरी चार, चार दो छः, छः दो आठ, एटी सेवन ऑप्शन में है कि यस है, ऑप्शन नंबर थर्ड। ये देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन के सामने। इसमें देखेंगे ब्लैंक्स दिए हुए हैं, यहाँ पे एक सिंबल लिया हुआ है, यहाँ पे दो सिंबल लिए हुए हैं, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे चार है। It means हर बार एक का इंक्रीमेंट कर रहा है। यहाँ पे ओनली क्रॉस था, यहाँ पे स्टार ले लिया, यहाँ पे स्क्वायर ले लिया, यहाँ पे सर्कल है, यहाँ पे ट्रायंगल है, तो नेक्स्ट में भी कोई ना कोई शेप एड ऑन की, की होगी। तो जरा देखेंगे यहाँ पे भी, यहाँ पे पांच शेप है, तो नेक्स्ट वाले में कितनी सिक्स आने वाली है, तो यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी सिक्स है और यहाँ पे पांच है, ये तो ऑब्वियसली बिल्कुल एलिमिनेट हो गया, यहाँ आपके सामने ये स्क्रीन पे दिया हुआ है तो इस वजह से। बाकी इसमें भी देख सकते हैं आप सिक्स ही शेप दी हुई है, इसमें भी सिक्स ही शेप दी हुई है। तो नेक्स्ट पे क्या आने वाला है, क्रॉस है, स्टार है, सर्कल है, स्क्वायर है, ट्रायंगल। तो नेक्स्ट पे क्या कोई ना कोई अल्फाबेटिकल आएगा, और अल्फाबेट कहाँ आने वाला है, ऊपर आने वाला है। जरा देखेंगे ये इस तरीके से, यहाँ यहाँ पे भी पांच शेप दी हुई, छह शेप दी हुई है और यहाँ पे भी छह शेप दी हुई है। तो आपको ना इसके थ्रू जाना, यानी कि ये इधर इधर से ब्लैंक होने वाला है, इधर से कॉर्नर से ब्लैंक होने वाला है। इसमें यही कॉमन सेंस वाली बात है, जरा देखेंगे इधर को बढ़ रहा है, ठीक है। छह शेप, छह शेप इसमें भी है, छह शेप इसमें भी है, तो बच्चा यही अपना दिमाग हिट करके इनमें से भी कोई कोई से भी ऑप्शन में लगा देगा और आगे चलेगा। तो आपको देखना क्या है कि इधर इधर की तरफ से ब्लैंक हो रहा है, ये इधर की तरफ को बढ़ रहा है, ठीक है, इधर की तरफ को, तो it means ये ये वाला कॉर्नर इसका ब्लैंक होना चाहिए। तो ये कहाँ पे है? और ऐसा नहीं सिंगल देखेंगे कि आप इसमें भी ब्लैंक हो रखा है, इसमें भी ब्लैंक, नहीं, सिर्फ एक ही प्लेस हटेगा यहाँ से, जब तभी इस तरीके से बढ़ेगा आगे को, तो यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से कहाँ स्टार्ट, इसमें तो नहीं हो रहा है, इसमें तो नहीं हो रहा है, और इसमें तो दिए ही पांच नंबर्स हैं, मतलब पांच, और इसमें हो रखा है, ठीक है, सिर्फ इसमें एक ही ब्लैंक खाली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सिटिंग अरेंजमेंट का, देखेंगे छह मित्र हैं, एक वृत्ताकार मेज पे बैठे हैं और केंद्र की तरफ मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। चलो हम एक सर्कल बना लेते हैं और छह मित्र हैं, केंद्र की तरफ मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। जरा क्वेश्चन को पढ़ेंगे। पी और पी यू के दाईं और दूसरे स्थान पर बैठा है। पी, हमने चलो पी को बिठा लिया, ठीक है। पी कहाँ बैठा है? यू के दाईं ओर, यानी कि अगर मैं यू को यहाँ पे बिठाती हूँ दूसरे स्थान पे, तो ये यू का तो लेफ्ट हो जाएगा। अगर वो केंद्र की तरफ मूव करके बैठा है, अगर मैं यहाँ पे यू को बिठाती हूँ तो ये यहाँ इधर तो यू का लेफ्ट हो जाएगा, ये यू के दूसरे स्थान पर बैठ, पी यू के, अगर मैं यहाँ पे यू को बिठाती हूँ तो इधर आएगा यू, यू, ठीक है। आर क्यू के दाएं और तीसरे स्थान स्थान पर बैठा है, आर क्यू के दाएं और तीसरे स्थान पर बैठा है, और एस और आर दोनों ही पी के ठीक बगल में बैठे हैं, तो यानी कि यहाँ पे पॉसिबिलिटी बन रही है, ठीक है। छह लोगों को बिठाना है, छह लोगों को बिठाएंगे, बैठा लिया हमने छह लोगों को। पी यू के दाएं और दूसरे स्थान पर बैठा है, हमने पी को बैठाया, ठीक है, यू के दाएं ओर, मैंने यू को यहाँ पे बिठाया, यू के राइट में, अगर उसका केंद्र, उसका मुख केंद्र की तरफ है, सॉरी यहाँ नहीं होगा, यहाँ पे होगा, क्योंकि वो केंद्र की तरफ मुंह करके बैठा है। पी यू के दाएं और दूसरे स्थान पर बैठा है, ठीक है। उसने बोला है कि पी एस और आर के ठीक बगल में बैठा है, एस और आर के ठीक बगल में बैठा है। एस यहाँ पे भी हो सकता है और यहाँ पे भी हो सकता है, हमें तो कंफर्म नहीं, उसने पॉसिबिलिटी दी है। आर यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, ठीक है, हमने पॉसिबिलिटीज बना ली हैं। फिर उसने ने, नेक्स्ट में बोला है आर क्यू के राइट में तीसरे स्थान पर बैठा है, आर क्यू के राइट, अगर मैं क्यू को यहाँ पे बिठाती हूँ, आर आर के राइट में तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, क्यू बैठा है। देखो तो ये पॉसिबिलिटी तो नहीं है, आर आर तो ये तो अगर यहाँ पे आर है, अगर इधर को चलेंगे तो तीसरे स्थान पर तो ऑलरेडी you बैठा, लेकिन आर के तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, क्यू। अगर मैं क्यू को यहाँ पे बैठा दूं तो क्यू के आ, तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, आर बैठा है, तो ये पॉसिबिलिटी तो खत्म, ये बन रही है, तो यहाँ पे कौन होगा, टी। तो उसने बोला है क्यू और पी के बीच में, क्यू और पी के बीच में कौन बैठा है, तो क्यू और पी के बीच में कौन बैठा है, S. Option number first. First इसमें दो पॉसिबिलिटीज बनेंगी, तो एक पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है, नेक्स्ट बन दो बन रही है, तो आप बना के देखें, बहुत फास्ट बन जाएगी। यहाँ आपको समझाने के लिए है सिर्फ ये। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलेंगे। ट्रेवल को कोड में 156 लिखा हुआ है, पर्सन को कोड में 174, तो आमंड को देख देख लेते हैं, फटाफट से करेंगे। ट्रेवल टी ट्वेंटी पे है, आर एटीन पे है, ए वन पे है, बी ट्वेंटी टू पे है, ई फाइव पे है और एल बारह पे है। अब जरा इनको ऐड करके देखेंगे, आठ और एक नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सॉरी आठ नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, ठीक है, वन कैरी। अब जरा इनको ऐड करेंगे, दो तीन चार, चार दो छः, छः और एक सात और एक आठ, ठीक है, आठ, एटी एट। अब जरा वन फिफ्टी सिक्स अगर मैं यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करके देखूं, सोलह और सॉरी एक तीन चार, चार दो छः और एक सात, सॉरी सेवेंटी एट होगा, माय मिस्टेक एडिशन में। इंटू टू करके देखूं तो कितना होगा, आठ दूनी सोलह, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, यानी कि एडिशन मल्टीप्लाई टू। तो क्या पैटर्न बन रहा है यहाँ पे, एडिशन मल्टीप्लाई टू का पैटर्न बन रहा है। नेक्स्ट पे देखेंगे यहाँ पे ऑलमोंड को करके, ए कितने पे होता है, वन पे, एल ट्वेल्व पे होता है, एम थर्टीन पे होता है, ओ फिफ्टीन पर होता है, फोर्टीन प्लस फोर। अब जरा इनको ऐड करेंगे, तीन तीन छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, नो वन कैरी, एक दो तीन चार और एक पाँच, ठीक है, इंटू टू करेंगे, one one eight, yes option number third. Paper cutting and folding है, आप जरा देखेंगे ये एक पूरा पेपर है, आपके सामने पूरा एक पेपर है, ठीक है, स्क्वायर पेपर है। फिर इसको इस तरीके से फोल्ड किया हुआ है, इस तरीके से फोल्ड किया है। अब यहाँ पे उसको इस तरीके से फोल्ड किया। अब उसने पूछा है कि नेक्स्ट, नेक्स्ट पे क्या हुआ, कागज को मोड़ने पर क्रम क्रम से मोड़ा गया है उसको, और कागज को खोले जाने पर अब क्या उसको ओपन करना है, तो मिली जुली शेप आएगी बिल्कुल, यस। तो जरा देखेंगे अब ऑप्शन, इन क्वेश्चंस में पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग में ऑप्शंस अकॉर्डिंग जाना होता है, ठीक है। अगर तब हम इसको इस तरीके से ओपन करेंगे, इसको इस तरीके से ओपन करेंगे तो ये यहाँ पे बिल्कुल सेम शेप बनने वाली है, यस, और यहाँ पे ही सर्कल होने वाला है। और तब हम इसको इस इधर से इधर को ओपन करेंगे तो इसका अपोजिट बनेगा ट्रायंगल, यस, इसमें अपोजिट है, यस, लेकिन इन यहाँ पे सर्कल बना है, यहाँ पे सर्कल बना है, ऐसा तो नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं। अब जरा यहाँ पे देखेंगे, तब हम इसको ऊपर की तरफ ओपन करेंगे इस तरीके से, तो ट्रायंगल नीचे की तरफ को बनेगा ना, ना कि ऊपर की तरफ को। ट्रायंगल नीचे की तरफ को बनेगा, ऊपर की तरफ को थोड़े ना बनेगा। तो ये ऑप्शन नंबर सेकंड भी नहीं होने वाला है। ऑप्शन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड में क्या है, चलो चलिए देखते हैं।
इसमें क्या बनेगा, यहाँ पे ट्रायंगल सर्कल, और इस सर्कल यहाँ पे बनने वाला है, यहाँ पे इसका अपोजिट होगा, और ट्रायंगल इस तरीके से बनेगा। तो इधर के साइड सर्कल होने वाला है, ट्रायंगल इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से ये शेप बनेगी। अब जरा ये वाला ऑप्शन किसी में मैच हो रहा है, यस, ऑप्शन नंबर थर्ड में मैच हो रहा है। अब जरा देखें, इनके सर्कल बनाए हुए हैं इधर की तरफ, ऑप्शन नंबर फोर में बनाए हुए इधर की तरफ सर्कल, तो ऐसा थोड़े ना होने वाला है। Option number third. Question number seven आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। डिक्शनरी का क्वेश्चन है, वर्ड्स को सेट करना है कि किस तरीके से सेट होंगे। इसमें भी आपको ऑप्शन अकॉर्डिंग जाना होता है कि जैसे जिस तरीके से अल्फाबेट सीरीज बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले चलो हम ट्राई करते हैं बी, बी को देखते, बी सभी है, सभी में, यस। अब हम इसके बाद देखेंगे कि पहले कौन सा शब्द आता है, तो पहले देखेंगे जरा आर, आर भी सभी में, तो दो वर्ड तो बिल्कुल सेम हो गए, बी आर। अभी फिर नेक्स्ट पे देखेंगे, सबसे पहले ए आएगा, यस ए, ठीक है, ए हो गया। फिर नेक्स्ट देखेंगे जरा ए है कहीं नहीं, उससे नेक्स्ट वाला वर्ड देखते हैं, उससे नेक्स्ट क्या है, ई, ठीक है, ई यहाँ पे भी है, ई यहाँ पे भी है, है यस है, और ए यहाँ पे भी है, ए यहाँ पे भी है, यस है, और कहीं तो नहीं है, ठीक है, और डी है और के है। तो जरा पहले आप बताएंगे पहले डी आता है या के आता है, जो पहले शब्द आता है वो लेना होता है। तो पहले क्या आता है, डी, तो यहाँ पे क्या होगा वन टू और वन। चलिए नेक्स्ट हमने देखा कि यहाँ पे डी आया क्या, अब देखते हैं फिर उसके बाद क्या आएगा, डी के बाद यहाँ पे एम दिया हुआ है, यहाँ पे जी दिया हुआ, लेकिन यहाँ क्या आई दिया हुआ है, तो उसके उससे पहले क्या आता है के, उसके बाद क्या आएगा के, ये कितने पे है, थर्ड पे। अब जरा देखेंगे डी, ई तो पहले आ रहा था इसलिए डी नहीं लिया। उसके बाद जरा देखेंगे इसमें डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जाना होता है, जैसे लाइक हम डिक्शनरी में वर्ड सर्च करते हैं पहले ए ए ए ए वाले, फिर इसके साथ बी आता है तो बी ई ई ई वाले, अगर इसके साथ बी आ रहा है तो बी बी वाले सर्च, इस तरीके से सर्च करना होता है। तो इसमें नेक्स्ट पे क्या आएगा थ्री, फिर उसके बाद क्या आएगा फाइव। देखेंगे तो बी आर आई नाइन पे होता है, यस फाइव, उसके बाद लास्ट बचा ओ, ये फिफ्टीन पे, ये बाद में आने ही आने वाला है, ऑब्वियसली बात है, तो ये कितना फोर, ठीक है, two one three five four.
फिर से सेटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, देखेंगे जरा। छह उम्मीदवार हैं, आनंद, बल्लू, चरण, दिनेश, इमरान और फरहाद। एक सामूहिक चर्चा करते हुए किसी वृत्ताकार मेज के मेज पर बैठे हैं और केंद्र की तरफ मुंह किए हुए हैं। कितने हैं? छह उम्मीदवार हैं। तो सर सर्कल बनाएंगे, ठीक है, छह लोगों को बिठाएंगे यहाँ पे, ठीक है। दिनेश, इमरान और बल्लू के ठीक बगल में बैठा है। यहाँ पे मैंने दिनेश को बिठाया, ठीक है, यहाँ पे दिनेश को बिठा दिया। और ये क्या, इमरान और बल्लू के ठीक बगल में बैठा है। तो इमरान को मैं यहाँ पे भी बिठा सकती हूँ और बल्लू को मैं यहाँ पे भी बिठा सकती हूँ। बट इसमें क्या पॉसिबिलिटी बन रही है, उसने बोला है ठीक बगल में, अब लेफ्ट राइट तो उसने दिया नहीं है कि हाँ ये लेफ्ट है ये राइट में, तो बल्लू यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी बल्लू आ सकता है। तो मैं पॉसिबिलिटी बनाऊंगी यहाँ पे, छह लोग हैं, छह लोगों को बिठाएंगे, ठीक है। दिनेश यहाँ पे, बल्लू यहाँ पे भी हो सकता है और इमरान यहाँ पे भी हो सकता है। फिर नेक्स्ट में क्वेश्चन, क्वेश्चन की तरफ, जबकि चरण आनंद और फरहाद के ठीक बगल में बैठा है, तो चरण ये किसके लिए होता है, ये सेकंड पर्सन, ये सेकंड पर्सन को इंडिकेट करता है, ठीक है। तो आनंद और फरहाद के ठीक बीच में, और आगे हिंट दिया होगा यदि फरहाद बल्लू के ठीक राइट में बैठा है, तो अगर मैं फरहाद को यहाँ पे बिठाती हूँ तो इसके ठीक राइट में कौन बैठा है, बल्लू। और अगर मैं फरहाद को यहाँ पे बिठाती हूँ तो इसके ठीक राइट में, इसका चेहरा इधर है तो इसके ठीक राइट में कौन है, बल्लू है, ठीक है। चरण आनंद और फरहाद के ठीक बीच में बैठा बैठा है, चरण यहाँ पर होगा और यहाँ पर कौन होगा, आनंद, ठीक है, सेट हो गया। और ये पॉसिबिलिटी गलत हो गई है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा, तो दिनेश के राइट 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 में, ठीक राइट में कौन बैठा, तो दिनेश, दिनेश के ठीक राइट में कौन है, सॉरी जरा इस पॉसिबिलिटी को लेते हैं।
बल्लू, इसके ठीक राइट में कौन बैठा है? इमरान। सॉरी सॉरी सॉरी, जरा क्वेश्चन को दोबारा पढ़ते हैं। ठीक है, फराद यहाँ पे आएगा, सॉरी फराद यहाँ पे आएगा, चरण यहाँ पर और आनंद यहाँ पर। ठीक है, तो बल्लू के ठीक राइट में कौन है और दिनेश के ठीक राइट में कौन है? बल्लू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इन क्वेश्चंस सिंबल्स अकॉर्डिंग है। चलिए फोर्टी यहाँ पर दिया हुआ, ये सब आपको ऑप्शंस अकॉर्डिंग जाना है, आपको पुट करके देखना है और बहुत फास्ट करना होता है ये, ठीक है। और बहुत छोटी क्वेश्चन है तो हम आपको हाँ फटाफट से पुट करके देख लेंगे। ऑप्शन फर्स्ट कोई पुट करके देना, हम तब हमारे मतलब हमारे सामने पेपर होता है स्क्रीन पे, तब हम एग्जाम हॉल में होते हैं, सामने एग्जाम होते हैं, तो अगर हम किसी क्वेश्चन को ऑप्शन अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो हम फर्स्ट ऑप्शन को ही प्रेफर करने की कोशिश करते हैं। तो वैसे ही हम फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन को प्रेफर करेंगे तो 48 डिवाइड 12 इंटू 5 है, फिर इक्वल 5 इंटू 4। ठीक है, ये कितना होता है? बारह चौक अड़तालीस और पांच चौक बीस और पांच चौक बीस। ठीक है, तो इनकी दोनों साइड सेम हो रखी हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, टेन पे चलते हैं। ये क्या है? मिरर इमेज का क्वेश्चन है। देखिए मिरर इमेज और वाटर इमेज सेम बनती हैं, जैसे देखेंगे इसमें क्या नीचे की तरफ बनाई हुई है, जो पास वाला होता है वो पास में आता है और जो दूर वाला होता है वो दूर में। जैसे डब्ल्यू को देखेंगे आप, जैसे एक्स को देखेंगे तो पहले जैसे डब्ल्यू, डब्ल्यू का डाउन में देखो जरा, ये यहाँ से इस तरीके, तब हम इसका अपोजिट बनती है, शेप अपोजिट बनती है, तो यहाँ से जरा देखेंगे, यस सी का, सी का सेम ही होने वाला है, ठीक, डाउन में बनी हुई है तो इधर की तरफ चेहरा इधर की तरफ ही होगा, सेम रहने वाला है। एक्स का भी सेम ही रहने वाला है। वी, वी का भी देखेंगे, जो पास की इमेज होती है वो पास ही बनती है और जो दूर की इमेज होती है वो दूर ही बनती है। जरा फाइव को देखेंगे, यहाँ पे ये ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि जो पास की इमेज है वो पास में बनेगी और जो दूर की इमेज है दूर बनेगी।
फाइव को देखेंगे, यहाँ पे फाइव, टू को देखेंगे जरा, टू पास की इमेज पास में बन रही है, ठीक है, और ये यहाँ पे फाइव गलत बना हुआ है, इस इधर को इधर को फेस होना चाहिए। फर्स्ट यहाँ पे गलत हो गया, सेकंड यहाँ पे गलत हो गया। अब जरा देखेंगे, अभी तक तो थर्ड ठीक चल रहा है, और ए यहाँ पे थ्री देखेंगे जरा, अब अपोजिट बनेगा इसका, बिल्कुल ठीक है। ए ए देखेंगे जरा, और और टू यहाँ पे टू की वजह से गलत हो गया, टू इधर को आएगा ना कि इधर को आने वाला है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड, जो इसको हिट करने का तरीका मिरर इमेज को यही है, वाटर और मिरर इमेज का जो पास की चीजें होती हैं वो पास में बनती हैं, जो दूर की चीजें होती हैं वो दूर बनती हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर है, जरा देखेंगे। ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी फोर है, एंड then fifty है और वन फिफ्टी थ्री। अब जरा देखेंगे ये ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी फोर है, ये फिफ्टी है, ये और ये वन फिफ्टी थ्री है। तो यानी कि इसमें कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हो रखी होगी, या कुछ ना कुछ ऐड हो रखा होगा, या कुछ ना कुछ माइनस हो रखा होगा। तो हम तब छोटे से थोड़ा बड़े की तरफ, जैसे यहाँ तेईस से चौबीस हो गया, चौबीस से पचास हो गया, और पचास से इसका तीन गुना दिख रहा है हमें। It means इसमें क्या हो रहा होगा, इस तरीके से आप हिट करेंगे, इसमें मल्टीप्लाई हो रखी होगी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इंटू वन कर दूं, तेईस से कम तेईस और प्लस वन चौबीस हो गया ना, चौबीस। अगर मैं यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दूं और टू ऐड कर दूं, चौबीस दूनी अड़तालीस और दो पचास हो गया। अगर मैं यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं और थ्री ही ऐड कर दूं, पच्चीस से पचास और तीन एक सौ तिरपन हो गया। अगर मैं यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई करती हूँ और प्लस फोर ही ऐड करती हूँ तो क्या होगा, जरा करेंगे, चार तिया बारह, पांच और बीस और एक इक्कीस, चार और एक पांच, प्लस चार ऐड किए तो कितना, सॉरी सिक्स आएगा, सिक्स और प्लस चार ऐड किया तो ठीक है, तो यहाँ पे क्या आने वाला है, सिक्स वन सिक्स। क्या हो रखा है, आ, जितने से हम इंटू कर रहे हैं उतने को ही हम ऐड कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है।
विलुप्त आकृति बतानी है। एक हमें शेप दी है और हमें इसमें चार ऑप्शंस दिए हैं, हमें इसमें बताना है ये किसमें एम्बेडेड हो सकता है। ये वाले ऑप्शन ये जरा देखेंगे, आ, ये इन क्वेश्चंस को हम ऑप्शंस के थ्रू ही टैकल करते हैं। जरा देखेंगे, यहाँ पे देख रहे हैं ये बन रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये बन रहा है यहाँ पे, यस, ये बन रहा है यहाँ पे, यस, ये बन रहा है यहाँ पे, यस, और ये यहाँ पे बिल्कुल, ये यहाँ पे बिल्कुल, और ये यहाँ पे यस है। ये सारा मैच हो गया। अब जरा ये देखेंगे, आप बोल सकते हैं कि ये भी तो ये ये ट्रायंगल ये भी तो मैच हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, लेकिन इसमें यहाँ पे यहाँ यहाँ इस सर्कल के अंदर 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 कोई सर्कल नहीं बना और यहाँ पे कोई शेप नहीं बनी है, ठीक है। और ये ये देखिए यहाँ पे एकदम स्लैंट हाइट बनाई हुई है, एकदम से यहाँ बीच से कोई भी स्लैंट हाइट नहीं निकल रही है क्वेश्चन में, ये जो स्लैंट हाइट निकल रखी है, ठीक है। और ट्रायंगल यहाँ पे कोई ट्रायंगल नहीं बन, देखिए ट्रायंगल बन रहा है, ट्रायंगल बन रहा है, लेकिन यहाँ पे यहाँ इस सर्कल में जो लाइन बनी हुई है ये दिखाई दे रही है आपको कहीं पे? है कहीं लाइन यहाँ पे इस सर्कल में? नहीं है। तो इस अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आप क्या सोच रहे होंगे कि इसमें आंसर का ठीक है, लेकिन मैंने सारे ऑप्शन को आपको आइडेंटिफाई किया है, सभी ऑप्शंस को। अब जरा इसमें देखेंगे, इसके कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, आप पढ़ेंगे जरा। संख्या को उसके घटक अंकों से विभाजित किए बिना पूर्ण संख्या पर ही गणित सक्रियता की जानी चाहिए। जैसे कि वन थ्री तेरह मान लीजिए, तेरह पर गणितीय संक्रिया जैसे तेरह में जोड़ना, घटाना, गुणा करना आदि किया जा सकता है। तेरह को एक और तीन से तोड़कर और फिर एक और तीन पर गणितीय सक्रिय करने की अनुमति नहीं है, ठीक है। उसने बोला है कि हम जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, गुणा कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम इसको ब्रेक कर करके नहीं कर सकते। तो जरा करेंगे, अगर मैं इलेवन में टेन से इंटू कर दूं, फिर ट्वेंटी में टेन से इंटू कर दूं, तो ये कितना हो जाएगा वन टेन, ये कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, और इनको ऐड करूं तो कितना हो जाएगा तीन सौ दस, लेकिन यहाँ तो तीन सौ इकतालीस है। अगर फिर मैं यहाँ पे ट्वेंटी प्लस इलेवन को ऐड करके इसमें ऐड कर देती हूँ, यस बन गया थ्री फोर्टी वन। वैसे ही नेक्स्ट पे फिर इसमें मैं टेन से इंटू करूंगी, कितना हो गया ढाई सौ हो गया, ये तीन सौ तीस हो गया। अब इसको ऐड करेंगे, पाँच तीन आठ, तीन दो पाँच, ठीक है।
फिर यहाँ पे इन दोनों को ऐड कर देंगे, पच्चीस प्लस तैंतीस, पाँच तीन आठ, तीन दो पाँच, ठीक है, यहाँ पे ऐड करेंगे इनको आठ, आठ पाँच तेरह, पाँच और एक छः, छः सौ अड़तीस, यस बिल्कुल हो गया। नेक्स्ट पे करेंगे जरा, अब हम इनको इन ऑप्शंस को ऐसे ही करेंगे, टेन के इंटू करके, इसमें नहीं होगा इसमें होगा, देखो जरा करके टेन से इंटू करेंगे वन ट्वेंटी हो जाएगा, टेन से इंटू करेंगे थ्री टू जीरो हो जाएगा, जीरो चार तीन और एक चार, और ये ऐड करके कितना हो जाएगा बारह प्लस बत्तीस, चार चार चवालीस, और चवालीस को हम इसमें ऐड करेंगे तो कितना होगा फोर आठ four. Yes option number two satisfy हो रहा है, ऑप्शन नंबर टू। और ये जो भी बच्चा है उसने ये इस क्वेश्चन को छोड़ा हुआ है। देखिए इस क्वेश्चन का भी ऑप्शन नंबर ऑप्शन गलत किया हुआ है, इसको भी उसने ड्रॉप किया हुआ है। तो चलिए question number fourteen, question number fourteen आपकी स्क्रीन के सामने है। ए लिखा हुआ है, के है, ई है, डी है। इनकी प्लेस वैल्यू लिखेंगे वन, ग्यारह, पाँच और चार, ठीक है। ई है, एन है, जी है, ई है, ठीक है। पाँच है, चौदह है, सात है, पाँच है। अब जरा आप इसमें दिख रहा है आपको, इसमें क्या है, चार ऐड हो रखा है, इसमें तीन ऐड हो रखा है, इसमें दो ऐड हो रखा है और इसमें वन ऐड हो रखा है, ठीक है। इसमें भी जरा देखेंगे, अब नेक्स्ट पे भी हम यही पैटर्न फॉलो करने वाले हैं। अगर ई, नेक्स्ट पे भी हम यही पैटर्न फॉलो करने वाले हैं। ई ई पांच पे, पांच में अगर हम चार, चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक, ये वाला पैटर्न चल रहा है, ठीक है। तो यही हम इसमें ऐड करने वाले पांच, पांच में चार ऐड करेंगे नौ, नौ पे क्या होता है आई, कहीं ऑप्शन में है, सभी में है बिल्कुल। फिर नेक्स्ट पे भी, नेक्स्ट पे भी ऐड करना फोर्टीन, फोर्टीन में हम कितना तीन ऐड करेंगे तो कितना होगा सेवनटीन, सेवनटीन कितने पे होता है क्यू, क्यू पर क्या होता है सेवनटीन। नेक्स्ट पे हम थ्री ऐड करने वाले हैं, इसमें थ्री ऐड करने वाले हैं, सॉरी थ्री तो इसमें ऐड किया था, हम टू ऐड करने वाले हैं, और सेवन में हम टू ऐड करेंगे तो कितना होगा नाइन, और नाइन आई कितने पे होता है नाइन पे होता है।
यस, ये ऑप्शन तो सभी एलिमिनेट हो गए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आप यहीं पे भी और एफ। चलिए नेक्स्ट में भी बता देते हैं। और यहाँ पे तो प्लस वन ही करना है, तो ऑब्वियसली बात है एफ ही होने वाला है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्लास पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन में जरा देखेंगे आप, इसको जरा एक थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा और कीजिएगा। फाइव, एक एक संख्या को ड्रॉप करके, ये फाइव की लाइन है, ये भी फाइव की लाइन है, ये भी फाइव की लाइन है, ठीक है। ये सिक्स की लाइन है, ये सिक्स की लाइन है, यहाँ से सेवन, जैसे जैसे इंक्रीमेंट हो रहा है तो सेवन की लाइन तो आएगी, लेकिन आप यहाँ पे देखिएगा, फिर यहाँ से यहाँ पे आने वाला है और इससे इस पे आने वाला है। जरा देखिए यहाँ पे कितना वन ऐड हो रहा है, सिक्सटी है ये, फिफ्टी वन है, सिक्सटी टू है, फिफ्टी फोर है, सिक्सटी सिक्स है, फिफ्टी नाइन है, सेवेंटी टू है। यहाँ से यहाँ जरा देखिए कितना ऐड हो रहा है, वन ऐड हो रहा है। यहाँ से यहाँ कितना ऐड हो रहा है, थ्री ऐड हो रहा है। और यहाँ पे हमसे पूछा है कि क्या डिजिट होने वाला है। और यहाँ से यहाँ देखिएगा जरा कितना ऐड हो रहा है, फाइव ऐड हो रहा है, ठीक है। और यहाँ, यहाँ पे एक है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे पांच है। आपको दिख रहा होगा कि ये एक ऑड नंबर है, ठीक है। और यहाँ पर ये देखिए सिक्सटी से सिक्सटी टू हो रखा है, सिक्सटी टू से सिक्सटी सिक्स है, सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी टू है। यहाँ पे कितना दो ऐड हो रखा है और यहाँ पे कितना चार है और यहाँ पे कितना है आठ है। तो ये इवन नंबर है, ठीक है। तो यहाँ से नेक्स्ट एक डिजिट को बीच में ड्रॉप करके तो यहाँ पे क्या होगा, ऑड नंबर ही ऐड करना है। एक तीन पांच, पांच के बाद क्या आएगा यहाँ पे सात। अगर मैं यहाँ पे सात ऐड करती हूँ फिफ्टी नाइन में तो सात ऐड करती हूँ तो नेक्स्ट नंबर क्या होने वाला है, सिक्सटी सिक्स। यस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर फोर, सिक्सटी सिक्स add होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ चलते हैं। एक्स ई जे टी लिखा हुआ है, यू एच एम क्यू, इससे ये बना, इससे ये बना है, नेक्स्ट पे पूछा है उससे ये बना, उससे ये बना है, ठीक है। तो जरा देखेंगे एक्स कितने पे होता है, ट्वेंटी फोर पे, ई कितने पे होता है, फाइव पे होता है, जे कितने पे होता है, टेन पे, और टी कितने पे होता है, ट्वेंटी पे, यू कितने पे होता है, ट्वेंटी वन पे, एच एट पे होता है और एम थर्टीन पे होता है, क्यू सेवनटीन पे होता है। अब जरा देखेंगे यहाँ पे थ्री माइनस हो रखा है और यहाँ पे थ्री प्लस हो रखा है, यहाँ पे थ्री माइनस है और यहाँ पे थ्री सॉरी यहाँ पे थ्री प्लस है और यहाँ पे थ्री माइनस है। तो यहाँ पे पैटर्न क्या चल रहा है, प्लस माइनस थ्री और प्लस थ्री का पैटर्न चल रहा है, माइनस थ्री और प्लस थ्री का पैटर्न। तो यहाँ पे जरा यही करेंगे, माइनस थ्री करेंगे इसमें से, माइनस क्यू माइनस थ्री कितना होगा, एटीन, और एटीन पे क्या होता है, आर, यस ऑप्शन में है ये तो, फर्स्ट तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाना था, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, प्लस थ्री करेंगे, किसमें, एच, एच में प्लस थ्री करेंगे क्या, इलेवन, इलेवन, इलेवन पे, इलेवन पर क्या होता है, के, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे क्या करेंगे हम, इसमें फिर से प्लस थ्री करेंगे और एम, एम प्लस थ्री करेंगे, कितना होगा, थर्टीन पे होता है प्लस थ्री, सिक्सटीन, सिक्सटीन पे क्या होता है, पी, क्यू, क्यू में से हम थ्री माइनस करेंगे तो क्या, क्या होगा, फोर्टीन और फोर्टीन एन, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ चलते हैं। अब जरा देखें, आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ दिख रहा हो, सारे डिजिट सेम दिख रही हैं यहाँ पे, देखिए कोई भी डिफरेंट नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन में आप फटाफट समझ जाएंगे कि क्रॉस प्रोडक्ट लगाया, अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए बिल्कुल तुरंत ही समझ जाएंगे कि यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट का फॉर्मेट लगा हुआ है, ठीक है। फटाफट से लगाएंगे E X P L A I N, जरा देखेंगे A E I L N P X. चलिए एन को यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, ए को यहाँ पे लिखा हुआ है, एल जरा देखिएगा, एन हो गया, पी ये, एक्स ये, ठीक है, और ई ये। अब जरा देखेंगे एन को उठा के यहाँ से थर्ड, लास्ट से थर्ड नंबर पे लेके आए। अब जरा इसका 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 फॉर्मेट देख लेते हैं, M E D I C A L, A E I C D L M. इसमें क्या किया हुआ है, यहाँ से यहाँ पे तो देखो लास्ट से थर्ड पे लास्ट वाला यहाँ से, और तब हमने इसको फॉर्मेट किया तो दो डिजिट को ड्रॉप करके थर्ड पे आ रखा है। और यहाँ पे देखेंगे जरा लास्ट वाले को देखेंगे, यहाँ पे सेकंड पे आ रखा है ये, ठीक है, और यहाँ से ये फर्स्ट वाले को लास्ट में सेंड किया हुआ है।
और ये सेकंड वाला फर्स्ट पे लास्ट से। और यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इन्होंने अपोजिट किया हुआ है, यहाँ पे थोड़ा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, बेशक क्रॉस प्रोडक्ट लगा है लेकिन अच्छे लेवल का है, ठीक है। सी, इन्होंने थर्ड को एक डिजिट पीछे कर दिया है, आई ई, ई को सेम रहने दिया है, ठीक है, और डी को इधर। तो वैसे ही जरा प्राइवेसी को करेंगे, ठीक है, जरा इसको यहां से क्या लास्ट वाले को यहां से थर्ड, और यहां से हम इसको जरा बैक से करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पे टू डिजिट पे लिखा था, यहाँ पे वन डिजिट पे, यानी कि वाई तो सेम ही होने वाला है, एक एक को इंक्रीज करके, ठीक है, यहाँ पे तो सेम वाई ही होने वाला है, ठीक है। अब फिर यहाँ पे क्या किया था, जो थर्ड वाला है वो फोर्थ पे कर दिया था, जो थर्ड वाला है वो फोर्थ पे कर दिया था, ठीक है, और जो फोर्थ वाला है, अब जरा ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाएंगे इसमें, आपको इसमें ऑप्शन अकॉर्डिंग जाना पड़ेगा, ठीक है। क्रॉस प्रोडक्ट लगा हुआ है इसमें, बट आपको ऑप्शन अकॉर्डिंग जाना होगा, क्योंकि लास्ट से हमने मैच कर लिया, ये तो ऑब्वियस हट ही जाना है, क्योंकि यहाँ से एक एक का क्या हो रहा है, एक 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 को बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे दो थे, यहाँ पे यहाँ पे दो को, यहाँ पे एक को, यहाँ तो यहाँ पे एक को भी नहीं, तो फोर्थ ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गया। अब चलते हैं जरा नेक्स्ट की तरफ, तो ये तो सेम हो गया। अब यहाँ पे क्या किया हुआ था, जो फर्स्ट था उसको सेकंड पे लिया हुआ है, और जो यहाँ फर्स्ट था उसको लास्ट पे लिया हुआ है। अब यहाँ पे फर्स्ट यानी कि तीन को ड्रॉप करके लिया हुआ है, और जो यहाँ से देखेंगे जो थर्ड डिजिट थी यहाँ पे फर्स्ट पे ली हुई है, और जो यहाँ पे थर्ड डिजिट थी वो यहाँ पे फोर्थ पे, लास्ट में फोर्थ पे ली हुई है बैक साइड से, ठीक है। तो जो यहाँ वाली लास्ट वाली डिजिट है वो कहाँ पे ली हुई है, फिफ्थ लास्ट से, ठीक है। ए आई आर और बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन स्लॉलिज्म का क्वेश्चन है। सभी नोटबुक गुलाबी हैं, सभी नोटबुक क्या हैं, गुलाबी हैं, ठीक है। सभी गुलाबी क्या हैं, शर्ट हैं।
शर्ट हैं और सभी शर्ट क्या हैं, ट्राउजर हैं। सभी शर्ट क्या हैं, ट्राउजर हैं। ठीक है, तो इसका निष्कर्ष देखते हैं। निष्कर्ष में क्या है, सभी ट्राउजर नोटबुक हैं, सभी ट्राउजर नोटबुक हैं, सभी नोटबुक गुलाबी हैं। यहाँ पे सभी फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे कुछ ट्राउजर नोटबुक हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसने क्या बोला, सभी ट्राउजर, तो ये तो पॉसिबिलिटी वैसे भी नहीं है। अगर यहाँ पे सम वाली पॉसिबिलिटी होती तो हो सकता था कुछ, कुछ ट्राउजर नोटबुक हैं, ना कि सभी ट्राउजर नोटबुक। कुछ ट्राउजर गुलाबी हैं, कुछ ट्राउजर गुलाबी हैं, बिल्कुल नहीं, गुलाबी गुलाबी यहाँ पे कैंसिल आउट हो रहा है, यहाँ पे कुछ मैच भी नहीं हो रहा है। सभी ट्राउजर गुलाबी हैं, नहीं, कुछ गुलाबी ट्राउजर हो सकते हैं बट ट्राउजर गुलाबी नहीं हो सकते, गुलाबी ट्राउजर हो सकते हैं, ट्राउजर गुलाबी नहीं होंगे। ठीक है, तो कोई सा भी निष्कर्ष फॉलो नहीं कर सक करता है, तो ना तो निष्कर्ष फर्स्ट और ना ही निष्कर्ष second. Question number 19 blood relation का क्वेश्चन है, जरा बनाएंगे। यहाँ पे कोड भी दिया हुआ है, ये सब यहाँ रिलेशन दिया हुआ है, तो हमको एक ट्री बनाना है, उस अकॉर्डिंग चलना है। ट्री बनाएंगे जरा हम, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है, स्टार एम स्टार जे, तो हम यहाँ पे सर्च करने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे A star B, A star B का मतलब क्या है, ए बी का पुत्र है, तो क्या एम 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 पुत्र है, एम पुत्र है। जो मेल होता है हम उसको ट्रायंगल में बंद कर देते हैं, और जो जैसे सन्स होते हैं या डॉटर होती हैं तो हम उनको नीचे लेने की कोशिश करते हैं। अपर में कौन जाता है, फादर, ग्रैंडफादर या फिर नाना नानी, इस तरीके के अपर में जाएंगे। जो आ, बेटे या बेटियां होंगी या कजन्स होंगे वो नीचे की तरफ आएंगे। जरा हम ट्री बनाते हैं, तो क्या ए बी का पुत्र है, यानी कि एम पुत्र है किसका, जी का, एम पुत्र है जी का। हमें नहीं पता कि जी मेल है या फीमेल है, लेकिन उसने बोला पुत्र है, तो एम मेल है, ठीक है। At the rate, at the rate, at the rate का मतलब क्या है, ए बी की पुत्री है, यानी कि जी जी पुत्री है किसकी, के की।
ठीक है, अब ये कौन हो गई? फीमेल। फीमेल को हमने सर्कल में बंद कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। परसेंटेज। परसेंटेज का मतलब क्या है? ए बी की पत्नी है, यानी कि ये किसकी पत्नी है? ये ए की पत्नी है, ए की पत्नी है, यानी कि ये वाइफ है। और तब हम, अ, तब हम हस्बैंड वाइफ का रिलेशन दिखाना होता है तो डबल डैश लेते हैं, फादर फादर का तो अपर लेते हैं और डॉटर्स का या फिर सन्स का नीचे लेते हैं। और तब हमें सिस्टर और ब्रदर का रिलेशन दिखाना होता है तो हम वन सिंगल लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है तो हमने डबल डैश लिया, ये इसकी वाइफ है। और फिर क्या बोला? स्टार। स्टार का मतलब क्या है? ए बी, ए बी का पुत्र है, यानी कि फीमेल हो गया। ये किसका पुत्र है? ये किसका? डब्ल्यू का पुत्र है। तो हमसे पूछा है क्वेश्चन में ए जी से किस प्रकार संबंध है, संबंधित है। तो ए, ए किस प्रकार संबंधित है? जी, जी यहाँ ए का पूछा है, ये मत कहने लगना कभी जी का पूछा हो। ए ए किस प्रकार संबंधित है जी से? ना ना, ठीक है, ना ना, option number first. Question number twenty, twenty की तरफ चलते हैं। अब जरा देखेंगे यहाँ पे one one two minus fourteen. अब उसने क्या किया हुआ है, यहाँ पे प्लस को इंटू किया हुआ है, माइनस को प्लस में चेंज किया हुआ है, और डिवाइड को माइनस में और प्लस को डिवाइड में। तो हमें कोई ना कोई इसमें ऑप्शन रख के देखना ही पड़ेगा। और divided forty plus eight into twelve equal sixty four. जरा वन वन टू डिजिट तो हमें चेंज नहीं करनी। कभी कभी ऐसा भी होता है कि एग्जामिनर साइन को चेंज नहीं करता है, वो डिजिट को चेंज करके देता है। यहाँ पे जैसे 112 को 114, जहां जहां 112 हो वहां वहां पे 14 करना हो, जहां जहां पे 40 हो वहां वहां पे 8 करना हो, जहां जहां पे 8 हो वहां वहां पे 40 करना हो। कभी कभी वो डिजिट को भी चेंज करके दे देता है। तो चलिए अब हम क्या ले रहे थे, माइनस और डिवाइड का ले रहे थे, तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे 14 और डिवाइड की जगह माइनस करेंगे 40 और प्लस को एज it is लिखेंगे और इंटू 12। ठीक है, तो अगर हम इससे डिवाइड करेंगे चौदह अट्ठे कितने होते हैं, 112। ठीक है, तो minus forty plus eight into twelve. तो अब हम किसकी तरफ जाएंगे, बोर्ड मास के थ्रू पहले हम इंटू की तरफ जाएंगे। बारह अट्ठे छियानवे माइनस फोर्टी एट। ठीक है, अब हम किसकी तरफ चलेंगे, ऐड की तरफ। तो इन दोनों को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, आठ छह चौदह, नौ एक दस, एक सौ चौदह, एक सौ चार, सॉरी एक सौ चार, और माइन अब करेंगे लास्ट में क्या करेंगे माइनस, ठीक है, और माइनस करेंगे तो कितना आएगा सिक्सटी फोर। तो इसका एल एच एस और इसके R H S is equal, ठीक है। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस थे आपकी स्क्रीन के सामने हैं, आप इनका सॉल्यूशन देख सकते हैं और काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं, इतने हम टफ भी नहीं कह सकते और इतने इजी भी नहीं, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं, आप देख सकते हैं। आपको अच्छे लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आपको कंटेंट कैसा, कंटेंट तो खैर ये तो एक प्रीवियस पेपर है, हम ये आपसे पहले वाला दो हज़ार बाईस का पेपर है, इससे पहले के भी जो जीडी के पेपर होंगे हम उन, आपको उनकी प्रैक्टिस कराएंगे, आपको दिखाएंगे कि इस टाइप के टेंथ लेवल है ये, टेंथ लेवल, और आप क्वेश्चन का लेवल देख सकते हैं। तो थैंक यू, आप हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और और टीचर्स हैं, जीएस कराएंगे, मैथ्स कराएंगे, आप सभी की क्लास देखिएगा और फिर एनालाइज कीजिएगा कि अच्छा पढ़ा रहे हैं, हम आपको समझा पा रहे हैं या नहीं। Thank you.